Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Internal Security के Current Affairs के रिवीजन का ये हमारा तीसरा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम November महीने के Internal Security के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का first important article Army Aviation Corps के बारे में है। कॉर्प्स का मतलब होता है दल, यानी कि आर्मी का एक छोटा सा हिस्सा। Army Aviation Crops नाम से ही स्पष्ट है कि ये एविएशन के फील्ड में आर्मी को सर्विसेज देते होंगे। इसे यंगेस्ट कॉर्प्स माना जाता है because इनका फॉर्मेशन फर्स्ट ऑफ November 1986 को हुआ था। न्यूज़ में इसलिए थे because thirty fifth corps day इन्होंने अभी हाल ही में अपना सेलिब्रेट किया। इन्हें सेपरेट फॉर्मेशन के तौर पे 1986 में एग्जिस्टेंस में लाया गया। इनके कॉम्पोजिशन की बात करें तो आर्मी के लगभग हर विंग से इसमें जो मेंबर्स हैं वो ड्रॉ किए जाते हैं। जो सिग्निफिकेंट नंबर है या ज़्यादातर लोग जो इसमें जाते हैं वो आर्टिलरी से जाते हैं, जिनसे मिलकर ये Army Aviation Crops बनता है। इनके रोल्स एंड फंक्शंस की बात करें तो मेजरली इन्हें ओवरसी करना होता है, देखरेख करनी होती है जो भी हमारी बाउंड्रीज हैं या आसपास के इलाके हैं, कहीं से इन्फिल्ट्रेशन तो नहीं हो रहा है, ऑब्जर्व करते रहना होता है। अगर कहीं पर किसी ऑपरेशन में कैजुअलिटी हो जाए तो इवैक्यूएशन का काम ये करते हैं, वहाँ से अपने लोगों को निकालते हैं। कहीं पर किसी को ड्रॉप करना है तो वो भी ये काम करते हैं। कॉम्बैट सर्च एंड रेस्क्यू में भी इनका एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर हम Army Aviation Crops के हेलीकॉप्टर्स हेलीकॉप्टर्स की बात करें तो ये ह्यूमैनिटेरियन एड भी करते हैं। अगर कहीं पर भूकंप आ जाए, फ्लड आ जाए तो डिजास्टर रिलीफ के तौर पे भी ये अपने ऑपरेशन चलाते हैं पीस टाइम में। कई सारे केसेस में जो आर्मी के हेलीकॉप्टर्स होते हैं वो एयरबोर्न कमांड पोस्ट की तरह भी काम करते हैं। जब भी कोई ऑपरेशन चलता है तो एक कमांड सेंटर होता है जहां से सोल्जर्स को बताया जाता है कि आपको करना क्या है। समटाइम्स हवाई तरीके से उन्हें कमांड दी जाती है, तो इस तरीके से भी Army Aviation Crops का इस्तेमाल कर लिया जाता है। अगर वर्तमान में एएसी की जो फ्लीट है उसमें क्या-क्या आता है, अगर इसकी बात करें तो इसमें Chetak, Cheetah, Lancer, advance light helicopter जिन्हें ध्रुव भी कहा जाता है, एलएच वेपन सिस्टम इंटीग्रेटेड जिन्हें रुद्रा नाम से भी पुकारा जाता है, ये सभी Army Aviation Crops का पार्ट हैं।
एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो न्यूज़ में है वो है Brain Fingerprinting के बारे में। जो हाथरस रेप केस था उनमें जो आरोपी है उन्हें Brain Fingerprinting के से गुजरना होगा। तो भाई Brain Fingerprinting है क्या? नाम से क्लियर है कि Brain Fingerprinting मतलब जो आपकी ब्रेन की मूवमेंट है, जैसे वो काम करता है, जो न्यूरोसाइकोलॉजिकल जो मूवमेंट होती है ब्रेन की, उसके हिसाब से वो आइडेंटिफाई करेंगे, उसके पैटर्न को पढ़ेंगे। तो कहानी है ऐसी, इसका फुल फॉर्म है brain electrical oscillation signature profiling. मतलब जो भी ब्रेन का इलेक्ट्रिकल ऑसिलेशन होगा उसकी प्रोफाइलिंग करेंगे, देखेंगे वो कैसा रिएक्ट कर रहा है कुछ चीज़ों को लेके, जिसके थ्रू वो ऐसा एनालाइज करेंगे और इस नतीजे में पहुंचेंगे कि भाई इस बंदे का जो रिएक्शन ब्रेन ऑसिलेशन का हो रहा है, इसके इलेक्ट्रिक सिग्नल्स जैसे इसको लेकर रिएक्ट कर रहे हैं, ये क्या दिखाता है। तो इसमें होगा क्या भाई, वही बात है, जो भी एक्यूज्ड होगा उसको इंटरोगेट करेंगे और ऑफकोर्स इससे पहले उसका कंसेंट लेना होगा, उसकी अनुमति के बाद ही ऐसा किया जाएगा।
जिसके तहत एक्यूज जो होगा उसके ब्रेन रिस्पॉन्सेज को स्टडी किया जाएगा। इसमें होता क्या है, इसमें कोई क्वेश्चन आंसर नहीं किया जाता, जैसे नार्को टेस्ट वगैरह में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसमें कोई क्वेश्चन आंसर नहीं होता। सीधा इसमें किया जाता है, जो प्रोसेस है वो है इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम, जिसके थ्रू वो जो इलेक्ट्रिक बिहेवियर है ब्रेन का उसको चेक करते हैं। इसके तहत किसी भी व्यक्ति को वो दृश्य दिखाए जाते हैं ऑडियो या वीडियो के थ्रू जहां वो क्राइम हुआ होता है, और जब वो दृश्य वो देखते हैं तो उनका जो जो न्यूरॉन्स है ब्रेन में वो कैसे रिएक्ट करता है, ठीक है, न्यूरॉन्स की मूवमेंट कैसे होती है, क्या ब्रेन वेव्स क्रिएट करते हैं, उनको स्टडी करने के बाद जो टेस्ट का रिजल्ट आता है उसको स्टडी करने के बाद देखा जाता है कि क्या इससे कोई ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है कि ये जो व्यक्ति है ये इस क्राइम में सम्मिलित था या नहीं। तो सेल्वी और सेल्वी केस जो था कर्नाटका गवर्नमेंट वाला, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कहा था कि ब्रेन मैपिंग, जो ब्रेन मैपिंग मैकेनिज्म है उसको आप अकेले एज अ एविडेंस, सबूत के रूप में पेश नहीं कर सकते कि भाई ये सबूत मिल गया हमें ऐसे मैपिंग में या नार्कोटिक्स में इस चीज़ों पे हमें रिजल्ट मिली है, लेकिन आप इसको दर्शा सकते हैं as a part of evidence कि भाई चार, जैसे आप, जैसे आपको कोई सबूत मिला, कोई किसी घर में चोरी करने गया तो आपको ये सबूत मिला भाई ये इसके फिंगरप्रिंट्स हैं, यहाँ पर इसका सामान छूटा था, ये इतने बजे कहीं नहीं था, इसका मतलब यहीं पर था, और साथ में ये भी रिपोर्ट आई है कि ब्रेन मैपिंग से हम ऐसा कह रहे हैं कि ये शायद वहाँ हो, तो तब आप इसको एज अ एडिशनल पार्ट रह सकते हैं, पर सोल एविडेंस उसको प्रेजेंट नहीं कर सकते। तो हमारे लिए यहाँ एक पॉइंट बनता है हल्का सा जहाँ हम कंफ्यूज हो सकते हैं एग्जाम में कि क्या brain fingerprinting is admissible is in court as an exclusive evidence, तो नो इट इज़ नॉट, उसके बेसिस पे गवर्नमेंट आपको जजमेंट नहीं देगी।
Exercise SITMEX-20 के बारे में है। हाल ही में इस एक्सरसाइज का सेकेंड एडिशन कंक्लूड किया गया अंडमान सी में। ये एक प्रकार की ट्राइलैटरल नेवल एक्सरसाइज है, मतलब कि इसमें तीन देश इन्वॉल्व रहेंगे। इसके नाम में तीन वर्ड्स हैं, एस आई टी। एस का मतलब है सिंगापुर, आई का मतलब है इंडिया और टी का मतलब है थाईलैंड। तो इंडिया, थाईलैंड और सिंगापुर तीनों इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। उद्देश्य ये है कि ये तीनों देश आपस में बेस्ट प्रैक्टिसेस को शेयर कर सकें, जो ऑपरेशनल इफिशियंसी है ये आपस में उसे बेहतर कर सकें। इसमें इंडियन नेवी, सिंगापुर की रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर नेवी और आरटीएन यानी कि रॉयल थाई नेवी ने पार्टिसिपेट किया। इसका जो फर्स्ट एडिशन है सिटमैक्स का, इसे 2019 के सितंबर महीने में इंडियन नेवी के द्वारा होस्ट किया गया था पोर्ट ब्लेयर में। पोर्ट ब्लेयर की लोकेशन आप यहाँ मैप में देख सकते हैं, अंडमान सी में। 2020 का जो एडिशन है इसे सिंगापुर ने होस्ट किया है, सिंगापुर के रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर नेवी ने। इसमें देखिए मैरीटाइम ड्रिल्स होती हैं, नेवल ऑपरेशंस कंडक्ट किए जाते हैं, सरफेस वॉरफेयर प्रैक्टिसेस भी की जाती हैं और वेपन फायरिंग वगैरह भी की जाती है। इंडिया की थाईलैंड के साथ तीन एक्सरसाइजेज होती हैं, आर्मी की मैत्री, एयरफोर्स की शियाम भारत और नेवी की इंडो थाई कॉर्पाट, जिस पर हमने कल डिस्कशन किया भी था। और सिंगापुर के साथ इंडिया की जो तीन एक्सरसाइजेज होती हैं, 2000 बोल्ड कुरुक्षेत्रा आर्मी की, ज्वाइंट मिलिट्री ट्रेनिंग एयरफोर्स की और सिम्बैक्स नेवी की। अगला आर्टिकल Frontier Highway project के बारे में है। अरुणाचल प्रदेश में अभी एक एम्बिशियस Frontier Highway project आगे बढ़ाया जा रहा है इंडो तिब्बत बॉर्डर वाला जो एरिया है वहां पर। इससे वॉर लाइक सिचुएशन में ट्रूप्स के मूवमेंट में काफी आसानी हो जाएगी अरुणाचल प्रदेश में। फ्रंटियर का मतलब है सीमांत, यानी कि सीमा वाले क्षेत्रों में। मैप में देखिए, यहाँ पर देखिए बिल्कुल सीमा से लगते हुए तवांग से शुरू होकर ये विजयनगर वाले एरिया तक फैला रहेगा। इसे अरुणाचल फ्रंटियर हाईवे कहा जा रहा है। मागो थिंगबू विजयनगर बॉर्डर हाईवे भी कहा जा रहा है। ये इन लोकेशन से होकर गुजरेगा। इसकी लंबाई 2000 किलोमीटर की होगी। मैकमोहन लाइन के पैरेलल चलता रहेगा, जो कि डेजिग्नेटेड लाइन है इंडिया और चाइना के बीच में। यहाँ पर देखिए ट्रांस कई सारे जो हाईवेज हैं वो इसमें मर्ज कर दिए जाएंगे ताकि कनेक्टिविटी बेहतर हो। बॉर्डर एरियाज में जब लड़ाई होती है तो ट्रूप्स का और रसद का, खाने पीने का सामान जल्दी पहुंचना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसी स्थिति में रोड्स काफ़ी काम आती हैं, इसलिए इन्हें बॉर्डर एरियाज में बनाना पड़ता है। तो ट्रांस अरुणाचल हाईवे और अरुणाचल ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर, इन सभी को इससे लिंक कर दिया जाएगा ताकि मूवमेंट आसान हो जाए। जैसे ये हाईवे जो आसाम के पैरेलल रन करता है, इसे हम जो हाईवे फ्रंटियर पे बन रहा है उससे जोड़ देंगे, तो कनेक्टिविटी थोड़ी बेहतर हो जाएगी। और जो ईस्ट वेस्ट इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है जो प्रपोज्ड है, उसे भी इसी से जोड़ा जाएगा। ये जो हाईवे है ये दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को क्रॉस करेगा। इससे कुछ इन्वायरमेंटल कंसर्न्स भी रेज किए जा रहे हैं कि बायोडाइवर्सिटी का लॉस होगा, लेकिन फायदे भी होंगे, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, टूरिज्म बढ़ेगा, क्योंकि हार्ड रीच एरियाज हैं वहाँ पहुँचना मुश्किल होता है, बट इस हाईवे की मदद से हम पहुँच पाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट, हम चाइनीज इंट्रूशन को इंट्रूशन को रोक पाएंगे, मतलब वो जो घुस आते हैं हमारे टेरिटरी में, तो हमारे पास प्रॉपर कनेक्टिविटी होगी और वॉर लाइक सिचुएशन में ये रोड हमें कई तरीके से मदद करेगी। Article India Thailand naval exercise के बारे में है, जिसका नाम कॉर्पाट है। फुल फॉर्म है इंडिया थाईलैंड कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल। आप इसे ब्रीफ में इंडो थाई कॉर्पाट भी बोल सकते हैं। ये इंडियन नेवी और रॉयल थाई नेवी के बीच में कंडक्ट किया जाता है इस नेवल एक्सरसाइज को। ये इसका थर्टीएथ एडिशन है, मतलब तीसरी बार इसे कंडक्ट किया जा रहा है। इसे कंडक्ट करने की जो शुरुआत है वो 2005 से हुई थी। अब 2005 से शुरुआत हुई और तीसवीं बार हो रहा है तो कैसे होता है? एक्चुअली में साल में दो बार होता है, तो 15 साल बीत चुके हैं, तो 30 बार तो हो ही जाएगा। थर्टीएथ एडिशन यहाँ हमारे सामने है। पार्टिसिपेट किसने किया? इंडिया की ओर से इंडिया का जो कार्मुक, एक ये इंडिजिनियसली बिल्ट मिसाइल कॉर्वेट है, मतलब मीडियम साइज का एक युद्धपोत है। थाईलैंड का जो फ्रिगेट है, युद्धक विमान है, H T M S Kraburi और डोर्नियर मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट, इन लोगों ने पार्टिसिपेट किया। दोनों नेवीज तीसरी बार इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट कर रही हैं। थाईलैंड की लोकेशन आपको डेफिनेटली देखनी चाहिए मैप में। देखिए यहाँ पर साउथ ईस्ट एशिया की ये लोकेशन है। म्यांमार से बॉर्डर टच करता हुआ एक देश आपको थाईलैंड नाम का मिलेगा। इसके पड़ोसी देशों में लाओस और कंबोडिया भी आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पर साउथ में ये अपनी बाउंड्री मलेशिया के साथ भी शेयर कर रहा है।
देखिए, इसका उद्देश्य यह है कि इंडियन ओशन को सेफ बनाया जाए और कमर्शियल शिपिंग के लिए उसे बेहतर करें ताकि शिप्स वगैरह आसानी से आ जा सकें। उद्देश्य ये भी है कि जो United Nations Convention on Laws of the Sea UNCLOS के जो भी नॉर्म्स हैं उनको इफेक्टिवली इंप्लीमेंट किया जाए, उन्हें किसी भी प्रकार से वायलेट ना किया जाए। कुछ और मिलिट्री एक्सरसाइजेज हैं जो कि इंडिया थाईलैंड के बीच में होती हैं। एक्सरसाइज मैत्री जो कि दोनों देशों की आर्मीज कंडक्ट करती हैं और एक्सरसाइज सियाम भारत जो कि दोनों देशों के एयरफोर्स आपस में कंडक्ट करते हैं।
आईमैक की। आईमैक यानी जो इंडियन नेवी का information management and analysis centre है उसके बारे में। तो देखिए, ये जो अभी तक इंडियन नेवी का आईमैक था यानी जो इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट एनालिसिस सिस्टम था, वो अब जाके national maritime domain awareness centre बनने वाला है। क्या डिफरेंस है दोनों में? पहली बात कि आईमैक जो इसका शॉर्ट फॉर्म है, ये करता क्या है? ये डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल में 2012 में अप्रूव हुआ था और ऑपरेशनल हुआ 2014 में जाके। इसका काम क्या है? इसका काम है जो समुद्री हाई सीज हैं, जो कोस्ट से थोड़ी दूर के इलाके हैं समुद्र के, वहाँ पे जो भी डेटा है कोस्टल रडार्स का या जो वाइट शिपिंग इंडस्ट्रीज़ की जो एग्रीमेंट्स होते हैं, मतलब कौन से नॉन जो नॉन मिलिट्री कोई शिप्स मूव कर रहे हैं, मान लीजिए इंडिया के कोस्ट के पास, तो वो शिप आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि भाई ये मिलिट्री का शिप है, ये किसी कंपनी का शिप है जो आ रहा है, या कोई टेररिस्ट किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का शिप है या कोई इलीगल शिप है। तो उसके लिए जो भी वाइट शिपिंग इंडस्ट्री होती है, यानी जो भी कॉमर्शियल इंडस्ट्री के शिप होते हैं, उन्हें वाइट शिपिंग एग्रीमेंट के तहत उनको आइडेंटिफाई किया जाता है। तो वो उसका डेटा हुआ, जो रडार्स के डेटा आते हैं या जो आइडेंटिफिकेशन सिस्टम है मर्चेंट शिप्स में, इन सभी को मैनेजमेंट मैनेज करना और इसका डेटाबेस कर, क्रिएट करना, उसको मैनेज करना, ये काम होता था आईमैक का। ठीक है, ये नोडल सेंटर भी था national command control communication and intelligence system का। मतलब कि ये लिंक करता था कि जो भी नेवी या कोस्ट गार्ड है पूरे देश भर के अलग अलग एरियाज में या आइलैंड टेरिटरीज के आसपास जो भी डेटा कलेक्ट हो रहा है, उन सभी को लिंक करके एक टोटल सिस्टम्स और सेटअप प्रोवाइड करता था डेटा वाइज और एग्रीमेंट वाइज कि भाई वाइट शिपिंग इंडस्ट्री के ये कुछ ये ये शिप्स अभी मूव करेंगे या ये डेटा इस एरिया के आया है, इस एरिया से आया है, ताकि जो नेवी है और जो अलग अलग कोस्ट गार्ड कोस्ट गार्ड्स हो गए या अलग बॉडीज़ हैं, वो उस डेटा का इस्तेमाल करके इंडियन कोस्ट को सेफ गार्ड कर पाए। ये कहाँ पर स्टैब्लिश हुआ है? ये गुड़गांव हरियाणा में है। अब बात ये आ रही है कि जो इन्फॉर्मेशन और एनालिसिस सेंटर है ये अपग्रेड होने वाला, इसे मैरीटाइम अवेयरनेस डोमेन के लेवल पे अपग्रेड किया जा रहा है। इससे होगा क्या, ये अब ज़्यादा improved maritime domain awareness provide करेगा। नाम अब आपको लग रहा होगा कि ये मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस है क्या, यानी कि जो भी इंडियन ओशन में जो भी कोलेबोरेशन हो रही है, जो भी प्रेवलेंट थ्रेट्स हैं अभी, उन सभी का डेटा कलेक्ट करना, वो सभी डेटा प्रोवाइड करना, क्योंकि ऑलरेडी इंडिया जो है वो एक लीडिंग कंट्री है इंडियन ओशन रीजन में, जो बाकी देशों को भी डेटा प्रोवाइड करती है। इसके लिए 2018 में ही आईमैक के अंदर एक और इंफॉर्मेशन फ्यूजन सेंटर क्रिएट किया गया था इंडियन ओशन रीजन के लिए। नेशनल इंफॉर्मेशन फ्यूजन सेंटर क्या करता था, 21 पार्टनर कंट्रीज से डेटा लाता था और उसको कोलेबरेट करता था, उन सबको कलेक्ट करके एनालाइज करता था कि कौन सा डेटा कहाँ है, क्या खतरा है, कौन से शिप्स किस कंपनी के मूव कर रहे हैं, ताकि जो नेवी है या जो वहाँ पे कोस्ट गार्ड है उसको एग्जैक्टली आइडिया हो कि ये शिप जो आ रही है ये किस कंपनी की है, किस देश की है, कौन सा थ्रेट है, क्योंकि पायरेसी भी रोकनी होती है, वरना समुद्री लुटेरे आकर ऑफकोर्स जैसे आपने देखा है जिबूटी के रीजन में या फिर मेडागास्कर के आसपास बहुत सारी शिपों को लूट लिया जाता था, तो उनको बचाने के लिए स्पेसिफिकली इंडियन ओशन रीजन में 21 पार्टनर कंट्रीज के साथ मिलकर काम किया जाता था। तो अपग्रेडेशन बहुत ही नेचुरल सा स्टेप था इसको बढ़ाने के लिए। अब अगला पॉइंट आता है कि वाइट शिपिंग इंडस्ट्रीज होती क्या है। जैसे मैंने आपको बताया कि जो शिप्स मूव करते हैं, अगर नॉन मिलिट्री शिप्स है, मर्चेंट के शिप्स हैं या फिर या फिर मिलिट्री शिप्स हैं, मान लीजिए अमेरिका के या लेट से फ्रांस का कोई शिप इंडियन ओशन में आ रहा है या ऑस्ट्रेलिया का आ रहा है, तो वो इंडियन नेवी को एडवांस में इंफॉर्मेशन दे देते हैं कि भाई हमारा ये शिप इस इस, इस, इस टाइम फ्रेम में यहाँ से पास होगा, ये इसकी आइडेंटिफिकेशन है। तो हर शिप का एक कलर कोड होता है, तो वाइट कलर कोड होता है कमर्शियल शिप्स का, ग्रे होता है मिलिट्री वेसल्स का, और जो इलीगल है उन्हें ब्लैक से आइडेंटिफाई किया जाता है कि भाई कोई ब्लैक शिप मूव करा है इस रीजन में, मतलब ये इलीगल है, ये खतरनाक हो सकता है, तो फिर उसके ऊपर पूछताछ होती है। तो ये एग्रीमेंट म्यूचुअल डेटा शेयरिंग होती है वाइट शिप्स के अंतर्गत, इसे कहते हैं शिपिंग एग्रीमेंट्स। तो ये डेटा चाहे शिपिंग एग्रीमेंट्स के हो या जो मूवमेंट के, वो सब काम होता है इसी को प्रोसेस करना।
अगला आर्टिकल INS Vagir के बारे में है। हाल ही में फिफ्थ स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन, जिसे प्रोजेक्ट 75 के तहत बनाया जा रहा है, उसका नाम वजीर है, इसे अभी लॉन्च किया गया है। मेजागांव डॉक जो लिमिटेड है उसका जो एरिया है मुंबई में, वहां पर देखिए ये 6 कलवारी क्लास सबमरीन बनाई जानी थी प्रोजेक्ट 75 के तहत। ये पांचवा है जो कंप्लीट हो गया है, एक और बचा है जो अभी बनना है। इसे डिजाइन किया गया है एक फ्रेंच नेवल डिफेंस और एनर्जी कंपनी DCNS के द्वारा। मैन्युफैक्चरिंग इसकी मेजागांव डॉक लिमिटेड में हुई, जो कि एक शिपयार्ड है मुंबई में। अब यहाँ पर देखिए इसका नाम एक सैंडफिश के नाम पर रखा गया है, जो कि इंडियन ओशन में पाई जाती है। काफी खतरनाक है ये हमला करने में जो समुद्री जीव हैं उनके ऊपर। ये समंदर के अंदर जो सैंड होती है उसमें घुसकर छुप के चल देती है। यहाँ पर देखिए स्टेट ऑफ आर्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है सबमरीन में। स्टेट ऑफ आर्ट टेक्नोलॉजी का मतलब होता है उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो सबसे पॉसिबल और बढ़िया टेक्नोलॉजी हो सकती है, उसे स्टेट ऑफ आर्ट टेक्नोलॉजी कहा जाता है। सुपीरियर स्टेल्थ फीचर है, मतलब ये छिप सकती है आसानी से और नॉइज बहुत कम करती है, मतलब ये इफिशियंट है। अपने हथियारों को बहुत ही प्रेसिशन के साथ गाइडेड फॉर्म में इस्तेमाल करके दुश्मन के ऊपर हमला कर सकती है। हर तरीके के ऑपरेशन थिएटर में जहां पर भी आवश्यकता पड़े ये हमला करने में सक्षम है। एक जगह से दूसरी जगह पर आसानी से ट्रेवल कर सकती है। कई तरीके के मिशन में ये अपना कंट्रीब्यूशन दे सकती है। एंटी सरफेस वॉरफेयर हो, सबमरीन के अगेंस्ट में कार्रवाई करनी हो, इंटेलिजेंस गैदर करना हो, माइंस बिछानी हो दुश्मनों के लिए, या फिर एरिया को सर्विलांस करना हो, इन सभी चीजों में INS Vagir कैपेबल होगा।
ये देखिए, टॉर्पीडोज और ट्यूब लॉन्च्ड एंटीशिप मिसाइल्स दोनों से हमला कर सकती है, अंडर वाटर भी और सरफेस के ऊपर भी। कुछ ट्यूब्स होते हैं जो सबमरीन्स के साथ या फिर वॉरशिप्स के साथ इंस्टॉल कर दिए जाते हैं, जिनसे मिसाइल्स को लॉन्च किया जाता है। प्रोजेक्ट 75 इंडियन नेवी का एक प्रोग्राम है जिसमें छह सबमरीन्स को बनाया जाना था। आईएनएस कलवारी डन हो गया, आईएनएस कनेरी ये भी डन हो गया, आईएनएस करंज, आईएनएस वेला और आईएनएस वजीर ये सब बन चुके हैं। आईएनएस वक्शीर ये छठा होगा जो बनेगा, ठीक है।
हमारा अगला आर्टिकल Microwave weapons के बारे में है। अभी कुछ इंटरनेशनल न्यूज़पेपर्स में ये कहा गया कि चाइना ने इंडिया के सोल्जर्स के ऊपर माइक्रोवेव वेपन का इस्तेमाल किया। इंडियन आर्मी ने अभी इस बात को बिल्कुल क्लैरिफाई किया है कि एक फेक न्यूज़ है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। माइक्रोवेव का इस्तेमाल इस्तेमाल जो है वो ईस्टर्न लद्दाख के रीजन में नहीं हुआ है, जैसा कि मीडिया आउटलेट्स में कहा जा रहा है। माइक्रोवेव वेपन देखिए होता क्या है, ये एक प्रकार का एनर्जी वेपन है जिसमें कुछ रेडिएशन फोकस करके डाली जाती है किसी भी टारगेट के ऊपर, और वो जो रेडिएशन होती है वो उस पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट के अंदर जो भी वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको हीट कर देती है, गर्म कर देती है। अब इससे होता यह है कि अगर वो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जैसे कि इंसान है या कोई भी और जीव है, तो बिना आग लगे ही उसे ऐसा महसूस होगा कि उसका पूरा शरीर जल रहा है। इसमें सोनिक लेजर या फिर माइक्रोवेव का इस्तेमाल किया जाता है या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का भी इस्तेमाल किया जाता है। माइक्रोवेव रेडिएशन जो होती हैं उनकी जो तरंग दैर्ध्य होती है, जो उनकी वेवलेंथ होती है, वो रेडियो वेव से थोड़ी कम होती है। अब यहाँ पर देखिए वही बात कि वो अगर ह्यूमंस के ऊपर इस्तेमाल किया जा रहा है तो स्किन के अंदर जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो हीट हो जाते हैं, इससे पेन होने लगता है और डिस्कम्फर्ट फील होने लगता है। अब न्यूज़ तो यही थी कि इसका इस्तेमाल करके इंडियन सोल्जर्स को ईस्टर्न लद्दाख के रीजन से पीछे ढकेलने का प्रयास किया गया, बट ये एक फेक न्यूज़ थी। कई सारी कंट्रीज हैं जो इस सिस्टम को डेवलप कर चुकी हैं। ये भी कंसर्न रेज किया जाता है कि इससे आइज डैमेज हो जाती है अगर इस्तेमाल किया जाए तो, और भविष्य में कैंसर की भी संभावना रहती है। चाइना ने माइक्रोवेव वेपन, जिसका नाम पॉली डब्ल्यू बी वन था, ऐसी मान्यता है कि इसे 2014 में पोर्ट्रे किया था, शोकेस किया था। यूनाइटेड स्टेट्स के पास ऐसा ही एक मैकेनिज्म है जिसे एक्टिव डिनायल सिस्टम कहा जाता है, जिसके माध्यम से वो प्रोटेस्ट वगैरह को काउंटर करने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ऐसा कहा जाता है। माइक्रोवेव वेपन पास्ट में कभी जानकारी में इस्तेमाल नहीं हुआ है। यूएसए ने ऐसा प्रयास अफगानिस्तान में किया था, बट बाद में उसकी जरूरत नहीं पड़ी थी तो उसे इस्तेमाल नहीं किया गया था। इस प्रकार की डिवाइस हो सकती है जहां पर ये एक डिफ्लेक्टर होता है जो इन वेवलेंथ को डिफ्लेक्ट करता है एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के ऊपर, जिसके बाद ये व्यक्ति अगर किसी भी रेजिस्टेंस वाली सिचुएशन में खड़ा है तो उसे उस जगह से जाना पड़ेगा या उस जगह से हटना पड़ेगा बिकॉज ऑफ द हीट. अगर इस वेपन का इस्तेमाल किया जाता है तो सिर्फ दो सेकंड में ही जो स्किन का हीट है वो 130 डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाता है, जिसके बाद किसी भी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा अनकंफर्ट फील होगा या उसे जलन महसूस होने लगेगी।
Article M Q nine B Sea Guardians के बारे में है। अभी हाल ही में इंडियन नेवी ने दो M Q nine B Sea Guardian unarmed drones को
यूएस से लीज पर लिया और नेवी में इंडक्ट कर दिया। लीज पर लिया है, खरीदा नहीं है। और ये जो लीज है वो एक साल की है। यही न्यूज़ था। ड्रोन आप समझते हैं जिसमें कोई इंडिविजुअल नहीं होता, कोई पर्सनल नहीं होता, ये खुद से ही ऑपरेट किए जा सकते हैं। अब यहाँ पर एक साल लीज पर लेने का मतलब क्या है? अगर हम बाद में प्रोक्योर करना चाहते हैं तो एक बार देख तो नहीं परफॉर्मेंस कैसा है, बढ़िया काम करेगा कि नहीं करेगा, तो एक साल की लीज पर ले लिया है। ये देखिए मैरीटाइम वेरिएंट है जो एक अनआर्म्ड एरियल व्हीकल है। यूएवी बोल सकते हो आप, ड्रोन भी बोल सकते हो। अनमैंड है यहाँ पर, मतलब कोई व्यक्ति नहीं बैठता। अनआर्म्ड का मतलब ये होता है कि इसमें हथियार वगैरह इंस्टॉल नहीं किए जाते, रेदर इनका इस्तेमाल लार्जली सुपरविजन के लिए किया जाता है। जो प्रीडेटर एम क्यू नाइन है, जो ड्रोन है, ये उसी का मैरीटाइम वर्जन है, मतलब नेवी इसका इस्तेमाल कर सकती है। ये 40 घंटे तक ऑपरेट कर सकता है and that is the best quality, क्योंकि कोई भी जो फाइटर जेट होता है वो इतने लंबे समय तक ऑपरेट कर पाना मुश्किल होता है, बिकॉज उसमें एक व्यक्ति है जो इतने लंबे समय तक उसे ऑपरेट नहीं कर पाएगा, उसे आपको उतारना पड़ेगा, वापस से किसी और पायलट को बिठाना पड़ेगा या फिर कुछ और करना पड़ेगा। इन दैट केस देखिए ये 40 आवर्स तक ऑपरेट कर सकते हैं, ये 40,000 फीट की ऊंचाई तक जाकर अपना काम कर सकते हैं। इसमें 3600 मैरीटाइम सर्विलांस रडार लगाए जाते हैं, जिसकी मदद से ये बहुत अच्छी तरीके से सुपरविजन कर पाते हैं। बेनिफिट्स ये हैं कि एंटी सरफेस वॉरफेयर हो, लड़ाई अगर ज़मीनी स्तर पे हो रही हो, सबमरीन से वॉरफेयर हो रहा हो, कहीं कोई डिजास्टर आ जाए, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस देना हो, सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन चलाना हो, लॉ एनफोर्समेंट, ड्रग ट्रैफिकिंग हो रही हो, इलीगल इमिग्रेशन हो रहा हो, इसे भी ये सर्विलांस कर सकता है, पायरेसी वगैरह को भी रोक सकता है। प्रोक्योरमेंट, हाल ही में डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर 2020 के तहत ये कहा गया कि हम मिलिट्री प्लेटफॉर्म्स के लिए लीजिंग कर सकते हैं, मतलब लीज पर चीज़ों को ले सकते हैं, जिसके तहत इस ड्रोन को हमने लीज पर ले लिया है।
हमारा अगला आर्टिकल पिनाका रॉकेट सिस्टम के बारे में है। अभी इसका एक इनहेंस्ड वर्जन, मतलब थोड़ा इंप्रूव्ड वर्जन, जिसका नाम है पिनाका मार्क वन या पिनाका एम के वन बोल सकते हो आप। इसे अभी सक्सेसफुली फ्लाइट टेस्ट किया गया इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज के फॉर्म में, जो चांदीपुर एरिया है उड़ीसा के कोस्ट के पास, वहां से। देखिए ये एक प्रकार का मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर है। एक व्हीकल होती है जिसमें कई सारे रॉकेट्स लॉन्च कर दिए, मतलब इंस्टॉल किए जाते हैं। स्पेसिफिकली एक डजन यानी कि 12 रॉकेट्स इसमें होते हैं, जिन्हें one to one by one by one आप बारी बारी से लॉन्च कर सकते हैं, एक साथ लॉन्च कर सकते हैं। इसे डीआरडीओ ने डेवलप किया है इंडिजीनियसली इंडियन आर्मी के लिए। हम ही ने अपने यहाँ ये डेवलप किया है, किसी से इंपोर्ट वगैरह नहीं किया है इसकी टेक्नोलॉजी को। पर्पस तो यही है कि जब भी कॉम्बैट होता है, लड़ाई होती है, तो एक समय ऐसा आता है जब दो आर्मीज आमने सामने होती हैं, अपनी आर्टिलरी गन्स के साथ, हथियारों के साथ काफ़ी नज़दीक में आ जाते हैं, फायरिंग करते हैं। तो नज़दीक में जाने से पहले जो हमला किया जाता है, हम मतलब 20 किलोमीटर 25 किलोमीटर दूर होते हैं, तभी एक बार हम एक राउंड फायर कर देते हैं और वहाँ पर जो भी आर्मी इंस्टॉलेशन हैं उनको हिट करते हैं। उसके लिए पिनाका का इस्तेमाल करते हैं। ये हमला करने के बाद उनको हम वीक करते हैं, देन हम उनके पास जाकर अपने टारगेट्स को हिट करना शुरू करते हैं। रेंज देखिए, जो पिनाका
का पहले का जो अर्लियर वर्जन था उसकी जो रेंज थी वो 37 किलोमीटर अप्रॉक्स थी। अभी चूंकि ये एडवांस वर्जन है तो इसकी रेंज बढ़ गई है, ये 45 टू 60 किलोमीटर तक हिट कर सकता है। History की बात करूँ तो नाइनटीन एटीज़ में इसे लेट नाइनटीन एटीज़ में स्टार्ट किया गया था। Multi barrel rocket launcher system पहले हम रशिया का इस्तेमाल करते थे ग्रैड नाम से, उसके विकल्प के तौर पे हमने इसे बनाने की शुरुआत करी थी और अभी हमारे पास रेडी है। इनफैक्ट इसका एडवांस्ड वर्जन भी हमारे पास रेडी है। हमारा अगला आर्टिकल एक पोर्टल के बारे में है, that is portal for defence land management system. Defence land मतलब डिफेंस के लिए जो लैंड होती है उसका मैनेजमेंट। देखिए अभी हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक पोर्टल लॉन्च किया एलएमएस नाम से, land management system for defence. India में जो डिफेंस सेक्टर है उसके पास सबसे ज़्यादा लैंड है। Ministry of defence approximately 17 lakh acre land अपने पास रखती है और उसका 80% तो अकेले आर्मी ही यूज़ करती है। आर्मी को अपने ट्रेनिंग एंड ऑपरेशंस के लिए ज़्यादा ज़मीन की आवश्यकता पड़ती है। इस ज़मीन को अलग-अलग मिनिस्ट्रीज और स्टेक होल्डर्स मैनेज करते हैं। कई बार जो फ्री लैंड होती है उसे लीज पर दे दिया जाता है ताकि कुछ पैसे भी आ जाएं और उसका इस्तेमाल वेरियस पर्पसेस से किया जा सके। लेकिन इस लैंड को मैनेज करना या फिर अगर इसे लीज पर किया दिया जा रहा है तो किस रेट पर दिया जा रहा है, कहाँ से पैसा आ रहा है, इस चीज़ को प्रॉपरली मैनेज करने के लिए एक सिस्टम की रिक्वायरमेंट थी और वो एलएमएस के फॉर्म में हमारे सामने है। इसे डेवलप किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के द्वारा, जिसमें उनका कोलेबोरेशन रहा है डीजीडी के साथ, directorate general of defence estate और आर्म फोर्सेस का। ये एक इंट्रानेट पोर्टल है। इंटरनेट पोर्टल का मतलब ये होता है कि इसके सारे फीचर्स पब्लिक डोमेन में नहीं होंगे, ये कुछ रिस्ट्रिक्टेड कम्युनिकेशन नेटवर्क के साथ काम करेगा। ये सभी प्रकार का जो डिफेंस लैंड मैनेजमेंट को जो भी डेटा वगैरह है उसे डिजिटाइज कर देगा। भविष्य में भी जो डेटा आएगा उसे भी डिजिटलाइज कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए जो पोर्टल है उससे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो भी मैकेनिज्म है मैनेजमेंट का उसमें स्पीड आएगी, ट्रांसपेरेंसी आएगी, इफिशियंसी भी आएगी। कई बार जो लैंड है उसे लीज पर तो दे दिया जाता है लेकिन उसका पैसा गवर्नमेंट के अकाउंट में नहीं जाता। एट द सेम टाइम ये भी देखा गया है कि जो लैंड लीज पर दी जाती है वो मार्केट रेट से बहुत ही कम रेट में दी जाती है। पहले जब डिफेंस के लिए लैंड डेजिग्नेट की जाती थी तो वो आउटर स्कर्ट्स में की जाती थी, लेकिन जैसे जैसे अर्बनाइजेशन बढ़ा, कई तो जो डिफेंस की लैंड है वो प्रॉपर सिटीज़ के बीच में है, दिल्ली, मुंबई, और वहाँ पर अगर आप उस बाहर के एरियाज में देखेंगे तो जो लैंड है उसकी कीमत बहुत ज़्यादा है, जबकि बाकी की जो लैंड डिफेंस के पास है उसको वो बहुत कम दाम पर लीज पे दे देते हैं। तो इन सभी चीज़ों में ट्रांसपेरेंसी रहे, इसके लिए भी ये सिस्टम वर्क करेगा। ये एक जीआईएस बेस्ड टूल का इस्तेमाल करेगा ताकि लोकेशंस को आसानी से आइडेंटिफाई किया जा सके, डेटा का डुप्लीकेशन ना हो, कम्युनिकेट किया जा सके वेरियस स्टेक होल्डर्स के बीच में। ये मैपिंग टूल्स का भी इस्तेमाल करेगा जो पहले से ही एग्जिस्टेंस में है, दैट इज रक्षा भूमि। रक्षा भूमि को 2011 में अपडेट करके तैयार किया गया था। This is a kind of software जो डिफेंस का पूरा डेटा अपने पास रखता है, उसको भी इसमें इंटीग्रेट करके इस्तेमाल किया जाएगा, जो भी उसके टूल्स वगैरह हैं। यहाँ पर देखिए रक्षा भूमि के बारे में बात करते हैं। ये दो हज़ार छह का, 2006 में जो डिफेंस स्टेट डिपार्टमेंट था उन्होंने रक्षा भूमि को इस सॉफ्टवेयर को डेवलप किया था नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर चेन्नई की मदद के साथ। ये पूरे डिफेंस का लैंड डेटा अपने पास रिकॉर्ड में रखता है।
Area wise, state wise, category wise सारी डिटेल्स यहाँ पर मिल जाएंगी। अब इसे समय समय पर अपडेट किया जाता रहा है। तो राइट now जो वर्जन हमारे पास है वो है 3.3 रक्षा भूमि का, जो 2011 में अपडेट किया गया था।
Quick reaction surface to air missile system के बारे में। ये क्या है? क्यू आर एस एम इसका शॉर्ट नाम है, full form quick reaction surface to air missile system. इसके विषय में नॉर्मली हमें तीन चीज़ें पता होनी चाहिए कि क्यू आर एस एम है क्या, इसको किसने डिज़ाइन किया है और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। ठीक है, तो पहली बात, इसको किसने डिज़ाइन किया है, किसने टेस्ट फायर किया है, तो वो हमें पता है क्यू आर एस एम को डिज़ाइन किया है डी आर डी ओ ने। ये है क्या? ये असल में एक surface to air missile system है। Surface to air missile system मतलब ज़मीन से आकाश की ओर मारक क्षमता रखने वाला मिसाइल सिस्टम है। तो इसका काम क्या होगा, मान लीजिए कोई अटैक, धरती आपकी आर्मी मूव कर रही है, उसके ऊपर कोई ऊंचाई से या कहीं से भी मिसाइल कोई दाग दे तो उनके टैंक के कोई टुकड़े जा रहे हैं या फिर फौजी मूव कर रहे हैं, तो उनको अटैक से बचाने का काम वो करेगी ये, ये मिसाइल सिस्टम। यानी surface to air missile system है जो बहुत जल्दी ट्रैक करके, बाहर से कोई प्रोजेक्टाइल आ रहा है अगर, तो उसको जल्दी से ट्रैक करके उसको न्यूट्रलाइज न्यूट्रलाइज कर देगी, मतलब उसको ऊपर ही खत्म कर देगी। इसका काम क्या है? प्रोटेक्टिव शील्ड प्रोवाइड करना आर्मी के आर्मर्ड कॉलम्स को, मतलब लेट से टैंक्स जा रहे हैं या आपके कुछ मिसाइल इक्विपमेंट्स जा रहे हैं जिनको सेफ्टी प्रोवाइड करना कि बाहर से कोई रॉकेट या कोई मिसाइल उनके ऊपर गिर ना जाए। तो ये जो सेटअप है इसकी खास बात क्या है, इंडिया के पास तो ऑलरेडी कई ऐसे इक्विपमेंट्स हैं, कई ऐसे surface to air missile systems already हैं। तो देखिए इसकी खास बात क्या है कि ये कनिस्टर बेस्ड सिस्टम है। जो भी कनिस्टर बेस्ड सिस्टम होता है वो क्विकली मूव किया जा सकता है, आप उसको एक ट्रक के ऊपर रख के आराम से मूव करा सकते हैं, ईजिली मोबाइल होता है और ये एक कंट्रोल Environment में होता है, मतलब आप उसको ईजिली ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, ईजिली कैरी कर सकते हैं और इसकी शेल्फ लाइफ ज़्यादा होती है, आप ज़्यादा देर तक इसको रख सकते हैं। ठीक है, आपने इसको माउंट कर लिया, अपने जो भी आपकी व्हीकल है उसके ऊपर माउंट करके आप अपने साथ लेके चल सकते हैं, आपके बाकी गाड़ियों का जत्था साथ होगा, साथ में ये आपके साथ मूव करेगा। तो इसके अंदर दो रडार सिस्टम होते हैं, एक होता है active array battery surveillance radar और एक होता है active array multi function radar, जिसमें कि लॉन्चर लगा होता है। तो क्या करेंगे भाई ये दो रडार, एक तो नाम से क्लियर है, एक सर्वेलेंस का काम करते हैं कि भाई कहीं कुछ आ तो नहीं रहा, और दूसरा आपका मल्टी फंक्शन अटैक रडार होगा जो उसको ट्रैक करके उसके ऊपर अटैक करके उसको न्यूट्रलाइज कर देगा। मतलब कोई अगर आउटसाइड से आ रहा है तो हमारा एक रडार उसे ट्रैक करेगा और दूसरा जाके अपने लॉन्चर के साथ उससे जाकर उसको टकरा देगा और वो खत्म हो जाएंगे। तो ये रडार 360 डिग्री कवरेज देते हैं सर्च ऑन मूव और ट्रैक ऑन मूव कैपेबिलिटी के साथ। ये इनकी खास बात है। क्या खास बात है? 360 डिग्री कवरेज, मतलब टोटल आपको चारों तरफ से आपको एक रक्षा प्रोवाइड करेगा ये। Search on move and track on move capability, मतलब जब आप ये जब ये आपका जो कनिस्टर बेस्ड आपका जो मिसाइल सिस्टम है जब मूव कर रहा है तभी साथ साथ ये मूव भी कर सकता है और ट्रैक भी करता रह सकता है। तो जो गाड़ियों का जत्था या अगर कोई आर्मरी आपकी मूव कर रही है बैटल फील्ड में, तो ये आपको बचाव भी देगा और साथ साथ ट्रैक भी कर सकते हैं आसपास कहाँ पर कोई ऐसा दुश्मनों का जत्था है या कोई ऐसी मिसाइल है जो प्रोजेक्टाइल है जो हिट कर सकती है उनको उसके केस में, तो बहुत ही कारगर हो सकती है स्पेसिफिकली शॉर्ट रेंज में। और इसकी रेंज क्या है, 25 से 30 किलोमीटर, और इसलिए इसका नाम क्या है, क्यू आर एस एम, यानी quick reaction surface to air missile system, जो प्रोटेक्टिव शील्ड प्रोवाइड करेगा।
That is related to United Nations peace keeping. India और यूएस अभी प्लान बना रहे हैं कि वो एक ट्रेनिंग अंडरटेक करेंगे मिलिट्री पर्सनल्स की साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज के लिए, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो अफ्रीकन कंट्रीज के लिए कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि इंडिया यूनाइटेड नेशंस की पीस कीपिंग फोर्स में कंट्रीब्यूट करता है और अभी वो fifth largest number of contributor है, फर्स्ट पे अभी बांग्लादेश है। यूनाइटेड यूएसए जो है वो कंट्रीब्यूट, सोल्जर्स कंट्रीब्यूट नहीं करता, वो पैसे फंड करता है, बहुत ज़्यादा फंड करता है, बट सोल्जर्स नहीं भेजता। लेकिन उसने अभी 2015 में प्लान किया था कि वो इंडिया के साथ कोऑपरेट करके अफ्रीकन कंट्रीज को थोड़ा ट्रेन करेगा वहां पर जो पीस का एटमॉस्फेयर है उसे मेंटेन करने के लिए। तो अफ्रीकन कंट्रीज में जो कोलैबोरेट कर रहा है इंडिया के साथ पीस कीपिंग फोर्सेस के लिए, वही कोलैबोरेशन अब वो एशियन कंट्रीज में भी करना चाहते हैं, because China बहुत बड़ी संख्या में पीस कीपिंग फोर्सेस में कंट्रीब्यूट कर रहा है। यूएन पीस कीपर्स का काम ये होता है कि वो सिक्योरिटी और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी प्रोवाइड करवाएं। अगर किसी जगह पे विवाद चल रहा है दो देशों के बीच में, तो वहां पर पीस कीपिंग फोर्सेस जाती हैं और दोनों देशों के बीच में सहमति बिल्ड करती हैं, कुछ समय तक रहती हैं ताकि विवाद वापस से बढ़ने ना पाए। ये ज्वाइंट एफर्ट होता है डिपार्टमेंट ऑफ पीस ऑपरेशंस का और डिपार्टमेंट ऑफ ऑपरेशनल सपोर्ट का, जो कि यूनाइटेड नेशंस के तहत आते हैं। इनका तीन बेसिक प्रिंसिपल है, मतलब पीस कीपिंग फोर्सेस तभी जाती हैं जब पार्टीज की कंसेंट मिले, इम्पार्शियल रहते हैं, मतलब ये किसी को फेवर नहीं करते और फोर्स का इस्तेमाल नहीं करते, एक्सेप्ट कि वो सेल्फ डिफेंस में ना कर रहे हो, कोई उनके ऊपर हमला कर देगा तब तो करेंगे ना। और अगर जो मैंडेट बना है जिसके बेसिस पे पीस मेंटेन हुई है, अगर उसे खतरा पहुंचता है तब भी ये फोर्स का इस्तेमाल करते हैं। सिक्योरिटी काउंसिल का इसमें बड़ा रोल है, क्योंकि सिक्योरिटी काउंसिल का जो चार्टर है उसके चैप्टर सेवन के मुताबिक वही इंपावर कर सकते हैं पीस कीपिंग फोर्सेस को, तो उन्हें ऑथराइज करने का काम यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का ही होता है। फंडिंग सभी मेंबर स्टेट करते हैं, 27% जो फंडिंग है वो तो यूएसए ही किया करता है। इसमें यूएन चार्टर के मुताबिक हर मेंबर स्टेट लीगली ऑब्लाइज्ड है कि वो पीस कीपिंग के लिए कंट्रीब्यूट करे। कंपोजिशन देखिए ये है कि इन्हें अब पीस कीपर्स को ब्लू बैरेट्स या फिर ब्लू हेलमेट्स भी कहा जाता है, क्योंकि वो नीले रंग की टोपी या हेलमेट पहना करते हैं। सोल्जर्स, पुलिस ऑफिसर्स और सिविलियन पर्सनल्स भी होते हैं, जैसे डॉक्टर, इंजीनियर्स, ये लोग भी साथ में जाते हैं। यहाँ पर देखिए मेंबर स्टेट्स वॉलंटरी बेसिस पे खुद की मर्जी से कंट्रीब्यूट करते हैं सोल्जर्स को। जो इंटरनेशनल सिविल सर्वेंट्स होते हैं उन्हें डिप्लॉय किया जाता है यूएन सेक्रेटेरिएट के माध्यम से। इंडिया यूएन पीस कीपिंग में काफी ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है, अभी फिफ्थ लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है, पाँच हज़ार चार सौ चौबीस, five thousand four twenty four personnels उसने कंट्रीब्यूट किए हैं, जो आठ कंट्रीज में डिप्लॉयड हैं। जो रेगुलर बजट है उसमें 0.83% और 0.16% वो पीस कीपिंग बजट में कंट्रीब्यूट करता है। तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.